Hello friends, welcome to my YouTube channel English with Maya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, हमारे सीरीज चल रहे हैं english vocabulary, English vocab की, जिसमें आप one word substitution plus phrasal verb पढ़ने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। देखिए फ्रेंड्स, ये जो क्लास है आपका कोई भी एग्जाम हो, चाहे ऑल one day exam हो या फिर यूपी TGT PGT कोई सा भी एग्जाम हो, सबके लिए बेनिफिशियल है। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग क्लास को देरी ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा, one who is inexperience in anything. एक ऐसा इंसान जिसके पास कोई भी एक्सपीरियंस ना हो, उसे क्या कहेंगे? तो देखते हैं। पहला ऑप्शन हमारा ऑप्टिमिस्ट। ऑप्टिमिस्ट मीन्स होता है आशावादी, एक ऐसा इंसान जो हमेशा पॉजिटिव थिंक रखता हो, ठीक है, उसे बोलेंगे आशावादी। फिर क्या है ऑर्फन। ऑर्फन चाइल्ड कैसा होता है? जिसके माँ बाप नहीं होते हैं, वो अनाथ कहलाता है, ठीक है फ्रेंड। फिलेंथ्रोपिस्ट क्या होता है? फिलेंथ्रोपिस्ट मीन्स होता है, फिल मीन्स होता है लव, एंथ्रो मीन्स होता है मैनकाइंड, मतलब एक ऐसा इंसान जो मतलब मानवता से क्या करता हो, लव करता हो, उसे बोलेंगे फिलेंथ्रोपिस्ट बोलेंगे। ओके फ्रेंड, नोविस क्या होता है? नोविस होता है बिगनर, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, बिगनर। एक ऐसा इंसान जिसके पास कोई भी एक्सपीरियंस ना हो, वो अभी नया नया सीखने वाला हो। तो हमारा राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा, B, novice, one who is inexperienced in anything. So right option आपका बन जाएगा बी। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। लवर ऑफ सेल्फ, एक ऐसा इंसान सिर्फ खुद से जो प्रेम करता हो उसे क्या बोलेंगे? पॉलीग्लॉट। पॉली मीन्स होता है बहुत, क्या होता है बहुत, और ग्लॉट मीन्स होता है लैंग्वेज, मतलब जो बहुत सारी लैंग्वेज को बोल लेता हो उसे क्या बोलेंगे, पॉलीग्लॉट बोले, मतलब इसके पास बहुत सारी लैंग्वेज का ज्ञान हो, ठीक है। माइसोलॉजिस्ट क्या होता है? माइसोलॉजिस्ट होता है मिस मीन्स होता है हेट करना, ठीक है, और लॉजी मीन्स होता है अध्ययन करना, मतलब एक ऐसा इंसान जो अध्ययन से क्या करता हो, हेट करता हो, मतलब कि नॉलेज से क्या करता हो, हेट करता हो, नफरत रखता हो, उसे बोलते हैं माइसोलॉजिस्ट। नेम से क्या होता है? नेमसेक, जो किसी के नाम पर किसी का नेम रख दिया जाता है उसे बोलते हैं नेमसेक। नार्सिस्ट क्या होता है? लवर ऑफ सेल्फ, जो सिर्फ अपने आप से प्रेम करता हो उसे बोलते हैं नार्सिस्ट। ओके फ्रेंड, तो हमारा राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा, सी। अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
देखिए, one who hates war loves and peace, एक ऐसा इंसान जो वार लव एंड पीस से क्या रखता हो, नफरत करता हो, उसे क्या बोलेंगे? तो देख लेते हैं। पेसिमिस्ट क्या होता है? पेसिमिस्ट होता है निराशावादी। क्या होता है फ्रेंड? पेसिमिस्ट होता है निराशा। आशावादी भी मैंने बताया ना, ऑप्टिमिस्ट, तो उसी का अपोजिट बन जाता है पेसिमिस्ट, ठीक है, निराशावादी, ठीक है। फिलिस्टाइन कौन होते हैं? फिलिस्टाइन मीन्स होते हैं असभ्य टाइप के। क्या होते हैं फ्रेंड? असभ्य टाइप के, ठीक है। फिलाटलिस्ट क्या होता है? फिलाटलिस्ट, फिल मीन्स क्या होता है? प्यार, मतलब कि जो कॉइन से प्यार रखता हूँ, ठीक है, मतलब कि जो पैसों से प्रेम रखता हूँ। पेसिफिस्ट क्या होता है? पेसिफिस्ट होता है one who hates war love and peace, ठीक है, शांतिवादी टाइप का इंसान हो, ठीक है, जिसको किसी चीज़ से मतलब ना हो, ना तो वार से मतलब रखता हो, ना ही लव से, ना ही पीस से, ठीक है। सो राइट ऑप्शन आपका बन जाएगा सी, पेसिफिस्ट। ओके, क्या बन जाएगा? पेसिफिस्ट। ओके, चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। देखिए, a person who walks in sleep, a person who walks in sleep, एक ऐसा इंसान जो सोते समय क्या करता है? चलने लगता है, ठीक है, सोते समय उठ करके चलने लगता है, उसे क्या बोलेंगे? तो देख लेते हैं। देखिए, समैरिटन क्या होता है? समैरिटन होता है जो बिना किसी मतलब कि आशा के किसी की हेल्प करे, ठीक है, जिनको हेल्प की आवश्यकता है उनके वो हेल्प करे, ठीक है, वो कहलाता है समैरिटन। ओके, तो और फिर क्या है? सोमनाम्बुलिस्ट। सोमनाम, सोमनाम का मतलब ही क्या होता है? स्लीप। क्या होता है? स्लीप, ठीक है। अबुलिस्ट मीन्स होता है वॉक करना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? जो सोते समय वॉक करता है उसे क्या बोलते हैं? सोमनाम्बुलिस्ट, ठीक है। अब सोमनालोकिस्ट क्या होता है? सोमनी मीन्स क्या होता है? स्लीप हो गई। लोकिस्ट मीन्स होता है टॉक करना, ठीक है। समय क्या करता हूँ? बातें करता हूँ, उसे हम क्या बोलेंगे? सोमनीलोकिस्ट। ओके फ्रेंड, टीटोटोलर क्या होता है? टीटोटोलर वो एक ऐसे पर्सन होते हैं जिनको किसी भी ड्रग से, नशे से क्या हो, नफरत हो, हेट करते हो, मतलब उनके आदि ना हो, उसे हम बोलते हैं टीटोटोलर। ओके, तो हमारा राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा? बी, सोमनाम्बुलिस्ट। सोमनाम्बुलिस्ट मीन्स क्या होता है? एक ऐसे इंसान जो सोते समय क्या करता है? चलने लगता है। ओके, तो ये सारे आपको जितने भी वोकैब बताई जा रही है, जितने भी वर्ड मीनिंग बताई जा रही हैं, इनको आप माइंड में रख लेंगे। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
A speech of an attend made by a person for the first time, एक ऐसी स्पीच जो पहली बार कोई पर्सन द्वारा अटेंड की जा रही हो, ठीक है, या बनाई गई हो, तो वो क्या कहलाता है, देख लेते हैं। देखिए मैमल क्या होता है? मैमल होता है एक ऐसा एनिमल, ठीक है, एक ऐसा एनिमल जो क्या करता हो, हमें मिल्क देता हो, मतलब कि दूध देता हो, उसे हम क्या बोलते हैं, मैमल बोलते हैं। ओके, मैन्युस्क्रिप्ट क्या होता है? मैन्युस्क्रिप्ट होता है एक ऐसा मैटर, एक ऐसा मैटर जो खुद हाथों द्वारा लिखा गया हो, बाय हैंड, ठीक है, matter by hand, a matter written by hand, so वो क्या होता है, मैन्युस्क्रिप्ट होता है। इनएडिबल क्या होता है? इनएडिबल मीन्स होता है जो खाने योग्य ना हो। इनएडिबल मीन्स क्या होता है, नॉट, हाँ, नॉट फिट बी ईटन, ठीक है। तो मैडन क्या होता है? मैडन होता है ए फर्स्ट स्पीच, ठीक है, जो पहली बार बनाई गई हो, पहली बार बोली जा रही हो, उसे बोलते हैं मैडन स्पीच, मतलब कि first speech. So right option आपका बन जाएगा बी। ओके फ्रेंड, आपका राइट ऑप्शन बन जाएगा बी, मैडन स्पीच। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। A graveyard where the dead are buried, एक ऐसा स्थान जहाँ पे डेड बॉडी क्या करती हैं, रखी जाती हो, उसे क्या बोले जाता, उसे क्या कहा जाता है? डेड बॉडी क्या होती है, बरीड की जाती है, उसे क्या बोलेंगे? Cloak room, cemetery, aquarium, apiary, ठीक है। क्लॉक रूम क्या होता है? क्लॉक रूम वो होता है जो स्टेशन में, रेलवे स्टेशन में क्या होता है, जहाँ पे लगेज रखे जाते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपके लगेज रखे जाते हैं उस स्थान को हम क्या बोलते हैं, क्लॉक रूम बोलते हैं। ओके, एक्वेरियम क्या होता है? एक्वेरियम जहाँ पे फिश का कोई टैंक बना हो, ठीक है, जहाँ पे फिश रखी जाती है उसे बोलते हैं एक्वेरियम। अपेरी क्या होती है? ये जहाँ पे बी मीन्स क्या होते हैं, जहाँ पे मधुमक्खियाँ रखी जाती है, उसे क्या बोलते हैं, अपेरी। सिमेट्री क्या होता है? सिमेट्री, सिमेट्री उसे बोलते हैं जहाँ पे डेड बॉडी क्या की जाती है, बरीड की जाती है, उसे हम बोलते हैं सिमेट्री, ठीक है। सो राइट ऑप्शन आपका बन जाएगा बी, ठीक है। तो ये सारे वर्ड याद रख लेंगे। चलिए देख लेते हैं next question. A squirrel home, गिलहरी के होम को क्या कहते हैं, ठीक है। हाइव क्या होता है? ये किसका घर होता है? ये बी का घर होता है, मतलब कि मधुमक्खी का घर क्या कहलाता है, हाइव। हैंगर क्या होता है? हैंगर वो होता है जहाँ पे शिप खड़े होते हैं, ठीक है, एक तरफ से मान लीजिए शिप का घर, ठीक है, वो क्या कहलाता है, हैंगर। ग्रेनरी क्या होता है? जहाँ पे अनाज रखा जाता है, एक ऐसा स्टोर रूम जहाँ पे क्या होता है, अनाज रखा जाता है, उससे बोलते हैं ग्रेनरी। ड्रे क्या होता है? ड्रे होता है स्क्वायरल सोम, मतलब कि गिलहरी के घर को हम क्या बोलते हैं, ड्रे बोलते हैं। तो राइट ऑप्शन आपका क्या बन जाएगा, ए।
राइट ऑप्शन आपका क्या बन जाएगा? ए, मतलब कि ड्रे। ड्रे मीन्स क्या बन जाएगा? ए स्क्वायरल्स, मतलब ए स्क्वायरल्स होम। ओके, चलिए देख लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए, a house of shelters for a dog. अभी मैंने क्या पढ़ा? अभी हम लोगों ने पढ़ लिया स्क्वायरल्स होम, मतलब कि गिलहरी घर को क्या बोलते हैं। अब इसमें क्या बताना है कि डॉग के घर को क्या बोलते हैं। ओके, चलिए देख लेते हैं। देखिए मिंट क्या होता है? मिंट होता है जहाँ पे कॉइन्स इकट्ठा किए जाते हैं, कॉइन्स रखे जाते हैं, उसे क्या बोलते हैं? मिंट बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड, उसे क्या बोलते हैं? मिंट। ठीक है, जहाँ पे हम लोग क्या रखते हैं? जहाँ पे हम लोग रखते हैं कॉइन्स। ओके, चलिए अब मॉर्ग्यू क्या होता है? मॉर्गी मीन्स होता है मुर्दा घर। क्या होता है फ्रेंड? मुर्दा घर, जहाँ पे मुर्दा को क्या किया जाता है? रखा जाता है। ओके, उसे बोलते हैं हम लोग मॉर्ग्यू। ठीक है, ऑर्चियार्ड क्या होता है? ऑर्चियार्ड मतलब जहाँ पे फल उगाए जाते हैं वो क्या कहलाता है? ऑर्चियार्ड। कैनल क्या होता है? A house of shelter for a dog. Kennel मतलब कि डॉग के घर को क्या बोलते हैं? कैनल। क्या बोलते हैं friend? Kennel. So right option आपका बन जाएगा सी। ओके, चलिए अब देख लेते हैं ये जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं आपकी कोई सा भी एग्जाम हो, ये सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में, जैसे kvs अभी चल रहा है एग्जाम, आपका TGT हो चुका है, उसमें ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, और अब आपका prt एंड PGT आने वाला है, तो बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपसे वोकैब में पूछे जा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो आप इनको अच्छे से माइंड में रख लेंगे। चलिए देख लेते हैं next question. An imaginary land with perfect social order. एक ऐसा स्थान, एक ऐसा काल्पनिक स्थान जो बिल्कुल सोशल के लिए, सोशल ऑर्डर के लिए परफेक्ट स्थान हो, वो क्या कहलाता है? सोल, सोलर क्या होता है? सोलर तो सन से रिलेटेड होता है, है ना, सोलर ऊर्जा जिसे बोलते हैं। ठीक है सर, तो ट्रांसपेरेंट क्या होता है? ट्रांसपेरेंट होता है बिल्कुल बिल्कुल जो खुलम खुला, मतलब जो इधर से उधर का दिखाई देना, वो क्या होता है? ट्रांसपेरेंट होता है। क्वाड्रेप्ट क्या होता है? जो चार पैर वाला एनिमल होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं क्वाड्रेप्ट। ओके, यूटोपिया क्या होता है? यूटोपिया होता है एक परफेक्ट प्लेस, एक पर ऐसा परफेक्ट प्लेस, इमेजिनरी प्लेस जहाँ पे सोशल ऑर्डर क्या हो, एकदम परफेक्ट हो। ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे यूटोपिया। ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे? यूटोपिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है यूटोपिया। ठीक है, इमेजिनरी लैंड बोल सकते हैं या फिर परफेक्ट प्लेस बोल सकते हैं। ओके, सो राइट ऑप्शन आपका बन जाएगा सी, यूटोपिया। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
देखिए, a house of shelters for a horse, a house of shelters for a horse. अब यहाँ पे किसका घर बताना है? अब यहाँ पे हम बताएंगे हॉर्स का घर क्या होता है, क्या कहलाता है, ठीक है। तो देख लेते हैं वार्डरोब क्या होता है। वार्डरोब एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पे कपड़े रखे जाते हैं, मतलब कपड़े रखने की अलमारी जो होती है वो कहलाती है वार्डरोब। टैनरी क्या होता है? टैनरी होता है जहाँ पे आपके मतलब कि लेदर का सामान रखा जाता है, ठीक है, लेदर बनता है या लेदर का सामान रखा जाता है उसे बोलते हैं टैनरी। स्टेबल क्या होता है? स्टेबल आपका ये हॉर्स होम होता है, ठीक है, ये किसका घर होता है? ये घोड़े का घर होता है। स्टाई होता क्या होता है? स्टाई किसका घर होता है? ये पिग का घर होता है, स्टाई। सो आपका राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा? सी। क्या बन जाएगा फ्रेंड? सी, ठीक है। अब आपसे कोई पूछे a house of shelter for a horse, so आप बताएंगे स्टेबल, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि पिग का होम क्या कहलाता है तो आप बताएंगे स्टाई, ठीक है। लेदर को हम क्या कहलाएगा? टेनरी एंड क्लोथ्स को हम क्या कहलाएगा? वार्डरोब, ठीक है। तो ये सारे वर्ड आपको याद रख लेने हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अब हमारे phrasal verb भी यहाँ से स्टार्ट होते हैं। अभी तक हम लोगों ने पढ़ा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को, अब यहाँ से हम लोग पढ़ेंगे phrasal verb. ओके, चलिए अब हम लोग देखेंगे phrasal verb को, जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए फॉल बैक, अब फॉल बैक मीन्स बताना है, ये आपका phrasal verb है, ठीक है। फॉल बैक मीन्स क्या होता है? डिपेंड ऑन होता है कि डिक्रीज होता है कि क्वेरल होता है कि रिट्रीट होता है, ठीक है। अब देखिए फॉल, हाँ फॉल बैक, फॉल मीन्स क्या होता है? फॉल मीन्स होता है गिरना। क्या होता है फ्रेंड? फॉल मीन्स होता है गिरना और बैक मीन्स वापस, ठीक है। तो देख लीजिए इसकी हिंदी क्या बन जाएगी? फॉल बैक मीन्स मतलब कि पीछे हटना। क्या बन जाएगी? पीछे हटना, ठीक है। ये हमारी क्या बन जाएगी? Fall back. डिपेंड ऑन मतलब किसी पे डिपेंड होना, ये तो होगा नहीं। डिक्रीज मतलब कि कम करना, ठीक है, ये भी नहीं हो सकता। क्वेरल मीन्स लड़ाई झगड़ा, ये भी नहीं हो सकता। रिट्रीट मतलब यही होता है इसका मीन्स, ठीक है। फॉल, फॉल बैक का मीन्स क्या होता है? रिट्रीट मतलब पीछे हटना, ठीक है। सो राइट ऑप्शन आपका क्या बन जाएगा? डी। क्या बन जाएगा फ्रेंड? डी। ओके, चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। गेट एलोंग क्या है? गेट एलोंग। अब देखिए गेट एलोंग मीन्स क्या होता है, पहले तो आप लोग ये जान लिए गेट एलोंग, ठीक है। देखिए रीच क्या होता है? रीच होता है पहुंचना।
क्या होता है? रीच मीन्स क्या होता है? पहुंचना। स्केप मीन्स क्या होता है? भाग जाना, ठीक है, क्या होता है? भाग जाना। और बी फ्रेंडली मतलब कि किसी से फ्रेंडली बिहेव करना। अंडरस्टैंड मीन्स क्या होता है? समझदारी दिखाना या समझदार होना। ओके, तो आपका गेट अलोंग मीन्स क्या होता है? गेट अलोंग मीन्स होता है बी फ्रेंडली होना, मतलब क्या होना? बी फ्रेंडली होना, किसी से किस तरीके के व्यवहार करना, फ्रेंडली, ठीक है, फ्रेंड जैसा व्यवहार करना। सो राइट ऑप्शन आपका क्या बन जाएगा? C, be friendly. Get along means आपको अब जान लेना है, आप क्या बताएंगे? बी फ्रेंडली। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट phrasal verb हमारा क्या है। गेट अवे विद, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गेट अवे विद, अब गेट अवे विद का मतलब क्या होता है? देखिए, विदाउट बीइंग पनिश्ड, बिना पनिश के, बिना मतलब कि जिसको बिना पनिश के ही छोड़ दिया जाए। लिव टुगेदर मतलब साथ साथ रहने वाला। पास थ्रू मतलब कि वापस कर देना, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूट मतलब कि बांटना। तो इसका जो गेट अवे विद का मतलब होता है विदाउट बीइंग पनिश्ड। क्या होता है? विदाउट बीइंग, बिना पनिश के ही, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका right option A. Get away with का मीन्स आपको जान लेना है विदाउट बीइंग पनिश्ड। ओके, चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आई होप अब आपको कोई फॉन्ट से आपकी कोई भी क्वेरी नहीं होगी, आपको कोई भी इशू नहीं होगा, ठीक है। अब आपको मेरे हिसाब से तो फॉन्ट अच्छे दिए जा रहे हैं, जिससे आपके सारे क्वेश्चन आप बहुत कम से कम नेट में भी आप देख सकेंगे, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हैंड आउट, हमारा phrasal verb क्या है? Hand out. Hand out means क्या होता है, ठीक है, देख लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या है? कैरी ऑन, ठीक है। कैरी ऑन मीन्स क्या होता है? जारी रखना। क्या होता है फ्रेंड? जारी रखना, है ना। पोस्टपोन मीन्स क्या होता है? पोस्टपोन मीन्स होता है डिले करना, कोई काम को देर से करना, है ना। ये हमारा क्या होता है? ये हमारा होता है पोस्टपोन, ठीक है। और देखिए फिर स्टे वेटिंग, अब देखिए इसमें जो रेसिस्ट दे दिया गया है, इसमें रेसिस्ट नहीं होगा, डिस्ट्रीब्यूट होगा। क्या होगा फ्रेंड? डिस्ट्री, इसका ऑप्शन ही गलत दे दिया गया है, ठीक है। तो आपका जो इसका राइट ऑप्शन बन जाएगा बी, डिस्ट्रीब्यूट, ठीक है। इसको रेसिस्ट को आप काट लीजिए, इसकी जगह क्या लिख लेना है? डिस्ट्रीब्यूट। हैंड, हैंड आउट का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूट करना, मतलब कि जैसे आपको इसका दे दिया जाए example, hand out, hand out the books to the student students, ठीक है। मतलब कि ये जो बुक्स थी वो स्टूडेंटों के बीच में क्या कर दी गई, बांट दी गई, ठीक है। तो हैंड, हैंड अबाउट का मतलब क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है। क्या होता है फ्रेंड, डिस्ट्रीब्यूट करना। ओके, चलिए, तो ये आपका राइट ऑप्शन बन जाएगा बी, डिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं next question. Lay by, lay by means क्या होता है, सबसे पहले तो ये देखेंगे, ठीक है। सबसे पहला हमारा ऑप्शन क्या है, ह्यूमिलिएट करना, किसी को क्या करना, ह्यूमिलिएट करना। पोस्टपोन आप देख ही चुके, डिले करना। विदड्रा मीन्स होता है निकालना। सेव मनी मीन्स क्या होता है, पैसे को बचाना, ठीक है। तो ले बाय मीन्स यही होता है सेव मनी, ठीक है। ले बाय मीन्स होता है सेव मनी, मतलब पैसे को सेव करना, बचाना, ये क्या होता है, ले बाय मतलब कि सेव मनी। ओके, चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट phrasal verb क्या है, लुक आफ्टर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट phrasal verb है, ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आपको इसको अच्छे से ध्यान में रख लेना है, ठीक है। लुक आफ्टर क्या होता है, सी केयरफुली मतलब ध्यान से देखना। हेट मीन्स नफरत करना। इन्वेस्टिगेट मीन्स क्या होता है, इन्वेस्टिगेट मीन्स कोई चीज़ को खोजना, ठीक है। टेक केयर में, केयर ऑफ मीन्स होता है देखभाल रखना, ठीक है। तो लुक आफ्टर का मतलब ही क्या होता है, देखभाल रखना, ठीक है। क्या होता है फ्रेंड, देखभाल रखना। सो राइट ऑप्शन का क्या बन जाएगा, डी। क्या बन जाएगा फ्रेंड, डी, देखभाल रखना, ठीक है। लुक आफ्टर का क्या मतलब हो जाएगा, देखभाल रखना। सो राइट ऑप्शन का आपका बन जाएगा टेक केयर ऑफ। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है, सेट फोर्थ। अब सेट फोर्थ क्या होता है देख लेते हैं। सेट फोर्थ देखिए, रिलैक्स, रिलैक्स मीन्स क्या होता है, रिलैक्स मतलब कोई चीज़ को रिलैक्स करना, ठीक है। और रिप्रेजेंट मतलब कि दोबारा से उसको प्रेजेंट करना, ठीक है। स्टार्ट ए बिजनेस, कोई बिजनेस को स्टार्ट करना। स्टार्ट ए जर्नी, कोई जर्नी को स्टार्ट करना। तो सेट फोर्थ मतलब ही होता है स्टार्ट ए जर्नी, जर्नी को स्टार्ट करना, यात्रा को स्टार्ट करना, वही मतलब होता है सेट फोर्थ। ओके, तो ये बात आपको याद रख लेनी है, ठीक है। सेट फोर्थ हो जाएगा। ओके, हाँ, तो इसका राइट ऑप्शन बन जाएगा डी। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। टेक ऑफ, टेक ऑफ क्या होता है ये देख लेंगे, ठीक है। क्या है, बी डिलीवर्ड, Be deceived, remove, resemble. देखिए take off, be delivered, be deceived, remove, resemble. Resemble means क्या होता है? मतलब किसी से की शक्ल मिलना, ठीक है, किसी की शक्ल मिलना, ठीक है, मतलब कि सेम सेम उस टाइप में बोल सकते हैं क्या, रिजेंबल। रिमूव मीन्स होता है हटाना, ठीक है। बी एक मिनट, धोखा देना और डिलीवर्ड करना मतलब कोई सामान को यहाँ से वहाँ पहुँचाना, ठीक है। तो टेक ऑफ मीन्स क्या होता है? टेक ऑफ मीन्स होता है किसी चीज़ को रिमूव करना। क्या होता है फ्रेंड? किसी चीज़ को रिमूव करना, किसी चीज़ को हटाना, ठीक है। इसको हम क्या बोलेंगे? टेक ऑफ, ठीक है। बात क्लियर हो गई ना, टेक ऑफ। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। वाइप अवे। अब वाइप अवे क्या होता है देख लेंगे, ये भी आपका इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। वाइप अवे, देखिए लर्न अबाउट याद रखना किसी के बारे में, इन्फ्लुएंस किसी से इन्फ्लुएंस होना मतलब कि उत्साहित होना, है ना, उसे हम बोलते हैं इन्फ्लुएंस। डिस्ट्रॉय मीन्स होता है नष्ट कर देना या बर्बाद कर देना, डिस्ट्रॉय होता है। रिमूव मीन्स क्या होता है? हटाना। क्या होता है फ्रेंड? हटाना। सो राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा? वाइप आउट मीन्स होता है क्या, सॉरी वाइप अवे मीन्स क्या होता है? रिमूव करना। क्या होता है फ्रेंड? रिमूव करना। वाइप अवे मीन्स क्या होता है? हटाना, ठीक है। और उसी का बन जाएगा रिमूव। ओके, तो आपका राइट ऑप्शन बन जाएगा, क्या बन जाएगा? ए। ओके, चलिए देख लेते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। देखिए वर्कआउट, अब वर्कआउट क्या होता है देख लेते हैं। इंस्टिगेट करना, स्विच ऑन करना, solve the problem, spend time together, ठीक है। टाइम मतलब कि साथ में टाइम को स्पेंड करना, खर्च करना, स्विच ऑन करना, इंस्टिगेट करना। सो वर्कआउट मतलब होता है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना। क्या होता है वर्कआउट? वर्कआउट मीन्स क्या होता है? किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना, ठीक है। सो राइट ऑप्शन आपका क्या बन जाएगा? सी। क्या बन जाएगा फ्रेंड? सी, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जो आपके phrasal verb plus one word substitution से लिए गए थे और जो आपके लिए बेहद इम्पॉर्टेंट थे, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए ये जितने भी क्वेश्चन आप हैं देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, आप अपने फ्रेंड को भी शेयर कर सकते हैं ताकि वो इस, इस क्लास का लाभ उठा सके, ठीक है। और ये जितनी भी प्रैक्टिस आपको दी जा रही हैं ये आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई भी आपको पैसे पे नहीं करना है, ठीक है, तो आप इन क्लासेस का अच्छे से लाभ उठाएं, अच्छे से पढ़िए, ताकि आपके कोई भी एग्जाम हो उसमें आपके सारे क्वेश्चन बिल्कुल राइट हों। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग क्लास को ओवर करेंगे। ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन को बिल्कुल दबाना ना भूलें, जिससे हमारी जितनी भी लेटेस्ट वीडियो होती हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाता है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड, अब हम लोग क्लास को ओवर करेंगे। Thank you so much.